श्री राघवेंद्राय नमः। बदल गई अगस्त में बिहार की सरकार। मुख्यमंत्री वही रहे श्रीमान नीतीश कुमार, लेकिन लालू के राजकुमार TEJASWI YADAV उप मुख्यमंत्री बन गए। सबसे बड़ी बात है, उप मुख्यमंत्री बनने और नहीं बनने में क्या अंतर है। जब तक उप मुख्यमंत्री नहीं बने थे, इनकी जेड श्रेणी की सुरक्षा की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन जैसे ही उप मुख्यमंत्री बने, इनको जेड श्रेणी की सुरक्षा की ज़रूरत महसूस हो गई। इनको तलब हो गया कि हमें जेड श्रेणी की सुरक्षा चाहिए। बेतिया में पुजारी का गला काटा गया, मुंगेर में पत्रकार को गोली मार करके हत्या की गई इनके शपथ लेने के 24 घंटा के भीतर। आप सोच सकते हैं, पटना में हत्या हुई। क्या संजोग है, जब जब लालटेन यानी राष्ट्रीय जनता दल सत्ता में आता है, तब तब अपराध का आंकड़ा बढ़ जाता है, अपराधें होने लगती हैं और बिहारवासी सिहम जाते हैं। क्या फिर नरसंहार का दौर चलेगा? क्या फिर बारह हत्याकांड होगा? क्या फिर बाथे में लोग गाजर मूली की तरह काटे जाएंगे? राष्ट्रीय जनता दल की ये मानसिकता कैसे दूर होगी? तभी तो डर है TEJASWI YADAV को कितने अत्याचार जब होंगे तो हमारे प्रति लोगों का गुस्सा होगा, इसलिए हमको जेड श्रेणी की सुरक्षा चाहिए। इसी उप मुख्यमंत्री के पद पर श्रीमान सुशील मोदी थे, उन्हें, उन्होंने तो कभी ZPLUS SURAKSHA नहीं ली, लेकिन TEJASWI YADAV को ZPLUS SURAKSHA की नितांत जरूरत हो गई। हालात कैसे बदलते हैं अब देखिए। अब तेज प्रताप यादव जब मुख्यमंत्री बनेंगे तब राष्ट्रीय जनता दल का चेहरा और सामने आएगा। आपको क्या लगता है, राष्ट्रीय जनता दल के शासनकाल में सिवान के चंदा बाबू के दो बेटों को एसिड से नहला करके शहाबुद्दीन ने जान ले ली थी, क्या वो घटनाएं पुनः घटेंगी? बिहार की जनता दहशत में जी रही है। जब 15 से 17 में श्रीमान नीतीश कुमार उप मुख्यमंत्री थे, उस सरकारी उस आवास में इन्होंने छियालीस एसी लगाया था। लालू के राजकुमार को एक एसी में रहना मुनासिब नहीं था, उसको ये छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं थे। सुप्रीम कोर्ट तक इन्होंने लड़ा, लेकिन नहीं, अंत में राज खुला कि ये छियालीस एसी इनकी राजशाहियत को सूचित करती है, इनकी बादशाहियत को सूचित करती है। TejaswiYADAV लालू यादव के नक्शे कदम पे चलते हैं, उनके पुत्र हैं, चलना भी चाहिए, लेकिन तब बिहार के जनता के बारे में एक नया सवेरा लेकर के सोचना चाहिए, यहाँ विकास है। आपको तो ZPLUS SURAKSHA मिल गई, जनता को कौन सी सुरक्षा आप दे रहे हैं? उप मुख्यमंत्री होते हुए श्रीमान सुशील मोदी ने कभी भी ZPLUS SURAKSHA नहीं ली, फिर कौन सा कारण है जिससे कि ते-, तेजस्वी यादव को ZPLUS की सुरक्षा की ज़रूरत हो गई? कोई ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ डर है। ये डर है आतंक का, ये डर है आतंक का। ये इस डर से तेजस्वी यादव अपने को बचा नहीं पा रहे हैं। उन्हें मालूम है कि जब लालू यादव, राबड़ी यादव बिहार के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उस समय नरसंहारों का दौर कैसा था। शुरुआत के दिनों में श्रीमान नीतीश कुमार लालू यादव के साथ ही रहते थे। कई कारणों से दूर हुए, फिर मिले, फिर आए और फिर भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके उन्होंने अपने पलटू राम का जो शाब्दिक अर्थ है इनका, उसको उन्होंने सार्थक किया। इनके पेट में दर्द होने लगता है छः महीना साल भर के बाद, दो साल के बाद, क्यों ना इस दर्द को शांत करने के लिए पलटी मार ली जाए। विधायकों की संख्या तो बहुत ही कम है, 43। इनमें इन्होंने कभी कोशिश ही नहीं की, ना उतनी दम है, ना उतनी दमखम है कि बिहार में हम बहुमत में आकर के मुख्यमंत्री बने। ये ख्वाब उन्होंने कभी देखा ही नहीं होगा। नीतीश कुमार एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं मधु कोड़ा की तरह, वो निर्दलीय नहीं हैं, लेकिन मधु कोड़ा निर्दलीय थे, लेकिन मुख्यमंत्री तो वही रहते थे, मधु कोड़ा साहब जो झारखंड के हैं। उसी तरह से श्रीमान नीतीश कुमार मुख्यमंत्री तो रहेंगे, लेकिन पार्टी में इनकी, पार्टी ने इनकी बिहार में पकड़ रखनी छोड़ दी है। अब मात्र ज्वाइंट मिलकर के भी लड़े थे तो मात्र 43 विधायकों के साथ ये चुनाव लड़ पाए थे। अगर देखा जाए तो इतने कम वोटों के बदौलत भी, कम सीटों के बदौलत भी श्रीमान नीतीश कुमार किस तरह से कभी भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से, कभी राष्ट्रीय जनता दल के सहयोग से मुख्यमंत्री बनते रहे। और ये दोनों पार्टियां देखते हुए भी कि हम लोगों को ब्लैकमेल किया जा रहा है, हम लोगों का शोषण किया जा रहा है, नीतीश कुमार का समर्थन करने के लिए बाध्य रहती हैं। लेकिन अब बिहार की जनता जग चुकी है। अब बिहार की जनता ये प्रश्न पूछती है कि आखिर TEJASWI YADAV को ZPLUS SURAKSHA की क्या ज़रूरत है, क्यों वो चाहते हैं ZPLUS SURAKSHA, उन्होंने ले लिया। दूसरी चीज़ है, आप देखे होंगे कि मुख्यमंत्री कहने को तो श्रीमान नीतीश कुमार हैं, इन्हों इन्हें डर लगता है कहीं नीतीश हम, कहीं तेजस्वी हमसे नाराज़ न हो जाए। TEJASWI YADAV को हाथ पकड़ के उनकी कुर्सी तक ले जाने का काम श्रीमान नीतीश कुमार कहते हैं, करते हैं। क्यों? सारा दारोमदार तो TEJASWI YADAV पर है, जिसके पास 80 विधायक होते हुए भी 43 विधायक के आदमी को मुख्यमंत्री बनाया है। ये बिहार का दुर्भाग्य नहीं तो और क्या है। जिसे बिहार की जनता पसंद नहीं करती है, जिसके विधायक जीत नहीं पाते हैं, उन्हें उस व्यक्ति को यहाँ मुख्यमंत्री की कुर्सी मिलती है और विकास बिहार का बाधित होता है। यही वजह है श्रीमान नीतीश कुमार ये सोच नहीं सके कि फैक्ट्रियाँ कैसी लगेंगी। एक फैक्ट्री लगाने में ये असमर्थ रहे। इनका पूरा का पूरा ध्यान सिर्फ पाला बदल पलटू राम की शख्सियत वाली रही, कभी इस दल में कभी उस दल में। और भी उस।